गाइस, आपका बहुत स्वागत है इस चैनल में। मैं हूं आकाश, आप देख रहे हैं peepoye और अब कुछ नहीं छुपेगा। आज बात करेंगे उस इल्जाम की जो लगा है raj kundra पे। वो इल्जाम जिस पे कहा जा रहा है कि raj kundra पॉर्न कंटेंट बनाते ही नहीं, उसको ट्रांसमिट भी करते हैं। बात करेंगे इस पूरे मामले के सच की, raj kundra के सच की और pornography एज एन इंडस्ट्री के सच की। कहीं इस वक्त Social Media पर raj kundra उनसे रिलेटेड बहुत सारी न्यूज फैली हुई है, पर कोई भी ऐसा वीडियो नहीं है जिसमें मुद्दों को हाईलाइट किया जा रहा है। और मेरा दायित्व या मेरी कोशिश कह लें यही रहेगी कि जो इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं, जो रूट कॉज है, जो जड़ का इशू है ना, उसको आपके सामने लेकर आऊं। इस पूरी कंट्रोवर्सी में वो कौन सी जड़ है जिस तक हमें पहुंचना चाहिए। तो इस वीडियो में उन सारे टॉपिक्स जो आपकी स्क्रीन पे हैं इस वक्त, उनके बारे में चर्चा करेंगे। कौन है raj kundra, किस तरह के बिजनेसेस करते हैं, किस तरह के Scams में फंसे हुए हैं इतने टाइम से, ये पर्टिकुलर pornography का केस क्या है जिसमें वो अरेस्ट हुए हैं अभी फिलहाल, हमारा पॉर्न लॉ क्या कहता है और क्या ऐसी इससे जुड़ी हुई सात प्रॉब्लम्स हैं जिन पे हमें गौर फरमाना चाहिए और कौन सी वो दो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स हैं जिनको हमें आगे लेके जाना चाहिए। गाइस, बात करें raj kundra की पर्सनल लाइफ की तो raj kundra जाने जाते हैं as a shilpa shetty husband, but वो उनकी एक पॉपुलर जान पहचान है। पर अगर मैं उनके बारे में आपको और बताऊं तो वो एक ब्रिटिश इंडियन है। उन्होंने अपने इस करियर में कई बिजनेसेस किए। इनफैक्ट वो बड़े हम्बल बैकग्राउंड से आते हैं। उनके जो फादर थे वो भटिंडा से गए लंदन और वहां उन्होंने बस कंडक्टर की नौकरी से अपना जीवन शुरू किया। और raj kundra कहते पाए गए हैं कि उनकी जो बिगनिंग्स थी वो इतनी हम्बल थी और इसलिए उनको पॉवर्टी से बहुत सख्त नफरत थी और इसलिए वो रिच बनना चाहते थे। ये मानसिकता लेकर, अ, raj kundra ने बहुत सारे बिजनेसेस किए। उनमें से सबसे मशहूर बिजनेस था आईपीएल फ्रेंचाइजी में इन्वेस्ट करना shilpa shetty के साथ 2009 में। इसके अलावा बहुत सारे और बिजनेसेस भी raj kundra ने किए, पर उनमें से और पॉपुलर हैं जैसे, अ, सुपर फाइट लीग में उनका संजय दत्त के साथ इन्वेस्ट करना, बेस्ट डील टीवी में अक्षय कुमार के साथ, और अभी स्टार्टअप इंडिया इनिशिएटिव में जल्दी लाइव स्ट्रीमिंग ऐप को लेकर आना जो अभी आई नहीं है, आने वाली है। कई कंपनीज उन्होंने फॉर्म करी, कई बिजनेसेस किए, पर साथ साथ वो कई Scams में भी फंसे, कई कंट्रोवर्सीज में भी फंसे। उनमें से सबसे पॉपुलर अगेन आईपीएल का स्पॉट फिक्सिंग स्कैंडल। जैसे 2017 में उनको एक टेक्सटाइल कंपनी ने एक्यूज किया फॉर चीटिंग फॉर अबाउट 24 लैक्स। 2018 में ही was allegedly involved in a bitcoin scam worth rupees 2000 crore और एक गोल्ड स्कैम में भी फंसे और ताजा खबर माने तो उसमें उनको दोषी करार भी माना गया है। पूनम पांडे, जिनको एक पॉर्न एक्ट्रेस भी कहा जा सकता है, उन्होंने raj kundra और उनके एसोसिएट्स पे एक केस किया। पूनम पांडे की ऐप आर्म्स प्राइम ही मैनेज कर रही थी, पर जब कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया, जब पूनम पांडे ने कहा अब मुझे कॉन्ट्रैक्ट आगे नहीं खींचना, तब भी वो उनकी इमेजेस और वीडियोस यूज कर रहे थे, which was wrong as per the contract and Poonam Pandey filed the complaint. उसके बाद हॉट शॉट्स ऐप के लिए पूनम पांडे कहती हैं कि raj kundra ने उनको फिर अप्रोच किया, पूनम पांडे ने मना कर दिया, तो कुंद्रा ने और उनके एसोसिएट्स ने पूनम पांडे का फोन नंबर वायरल कर दिया, ऐसा पूनम पांडे बोलती हैं। तो यहां आप देखोगे आर्म्स प्राइम कंपनी का नाम आया, हॉट शॉट्स कंपनी का भी नाम आया। और पूनम पांडे ये भी कहती हैं जब पूनम पांडे ने इल्जाम लगाए आर्म्स प्राइम कंपनी पर, तभी raj kundra उस कंपनी से निकल गए। और गाइस, इन सारे Scams, इन सारे एक्यूजेशंस के बाद अब फिलहाल raj kundra को फिर से अरेस्ट किया गया और उन पे एक्यूजेशन ये है कि उन्होंने कैनरिन कंपनी के लिए कंटेंट प्रोड्यूस किया और उसको ट्रांसमिट किया मुंबई से, इंडिया से, जो कि इलीगल है। अब आ जाते हैं कि एग्जैक्ट एक्यूजेशन क्या है।
लॉ क्या कहता है। और तो गाइस, जैसे आपको पता है कि कोविड के दौरान डिजिटल एज में जियो के कनेक्शन के बाद सब लोगों के पास डेटा है, फ्री का डेटा है। तो जब लोग घर में बैठे रहते हैं तो ये जो पॉर्न इंडस्ट्री है ये, ये ग्रो कर रही है। ओटीटी इंडस्ट्री कहें, जैसे ऐप्स हो गई, Alt Balaji, Kuku, Ullu, you know there are lot of apps. और ऐसे ही थी एक ऐप हॉट शॉट्स, इसमें कहा जा रहा है कि raj kundra इन्वॉल्व थे। तो 19 जुलाई को raj kundra को अरेस्ट कर लिया गया। आज इनफैक्ट सुनवाई है इस मामले पे, पहली हियरिंग है। और, और कहा जा रहा है कि जो raj kundra है, the chain of events were as following. Feb 2019 को raj kundra ने एक कंपनी फॉर्म करी जो कि है arms prime media private limited. उसके बाद 6 महीने के बाद इसके अंतर्गत एक ऐप बनाई गई hot shots. Arms prime company और कई सेलिब्रिटीज के लिए ऐप बनाती थी, जैसे कि Poonam Pandey, and you know you, you can understand what kind of apps they would be making. पर जब पूनम पांडे ने केस फाइल किया तो raj kundra इस कंपनी से बाहर निकल गए। पर उन्होंने जो ऐप बनाई थी हॉट शॉट्स, उसको लेकर वो आगे बढ़े। पर बाद में कहा जा रहा है कि लॉ को बाईपास करने के लिए वो हॉट शॉट्स की कंपनी उन्होंने अपने ब्रदर इन लॉ प्रदीप बख्शी को बेच दी पच्चीस हजार डॉलर में, जो कि अराउंड 20 लाख होते हैं। बिकॉज इंडिया में पॉर्न के अराउंड लॉ बहुत स्ट्रिक्ट होता जा रहा था। As per Indian law, viewing of porn is not illegal in private space, but transmitting and publishing porn is illegal. उन्होंने बाईपास करने के लिए लॉ को ये कंपनी बेची, पर उसके साथ उन्होंने मेंटेनेंस का कॉन्ट्रैक्ट किया कि हम लोग आपके ऐप को मेंटेन करेंगे, कैनरिन पब्लिश करेगा यूके से, पर मेंटेनेंस के नाम पे कहा जा रहा है कि वो ये कंटेंट, पॉर्न कंटेंट प्रोड्यूस करते हैं और फिर उसको ट्रांसमिट करते हैं और वहां से कैनरिन लिमिटेड ये पब्लिश करता है अपनी ऐप के जरिए। गाइस, इस ऐप को जून और नवंबर 2020 को प्ले स्टोर और ऐप स्टोर से रिमूव कर दिया गया, जिसके बाद व्हाट्सएप चैट्स जो इन्वेस्टिगेशन में बाहर आई उनसे पता चला कि ये लोग बड़े खुश थे कि चलो उनके पास एक ऑल्टरनेटिव था which was B fame, another app Bollywood fame, जिसको ये लोग प्लान बी बोल रहे थे। कई ऐसे खाते भी पता लगे कि इन ऐप्स को, इस कंटेंट को बेचकर बहुत सारा पैसा वापस आता था कुंद्रा और उनके एसोसिएट्स के अकाउंट में, जो कि करीबन 3 लाख पर डे से लेकर 7-8 लाख पर डे भी जा रहा था। और टोटल अमाउंट जो सीबीआई ने फ्रीज किया वो अराउंड 7.5 करोड़ तक है। गाइस, ये भी कहा जा रहा है कि he also tried to bribe the officials to evade the arrest. पच्चीस लाख रुपए की ब्राइब उन्होंने कोशिश करी, ऐसा सब कुछ कहा जा रहा है। तो गाइस, कहीं ना कहीं चेन ऑफ इवेंट्स देखकर ये साफ पता चल रहा है कि raj kundra was definitely involved in making this kind of content, but whether he was doing porn content और वल्गर और erotic content, we have to still find it, because हमारा लॉ बड़ी क्लियरली डिफरेंशिएट नहीं करता इस बारे में। और जो लॉयर हैं raj kundra के, वो ये कह रहे हैं कि he was not making porn films, he was making just erotic films just like Ullu does और ऑल्ट बालाजी डज। गाइस, अब आते हैं कि raj kundra यहाँ प्रॉब्लम है या कुछ और प्रॉब्लम्स भी हैं। Guys, see there are some 7 problems here. और raj kundra ने अगर लॉ को बाईपास किया है, वो इन्वेस्टिगेशन बता देगी, उसकी हियरिंग बता देगी, और वो अगर मेंटेनेंस नहीं कर रहे थे आपकी पर डेटा ट्रांसमिट कर रहे थे, क्रिएट कर रहे थे ये कंटेंट और ट्रांसमिट कर रहे थे, तो दैट इज रॉन्ग। और दूसरी जो इससे मिलती जुलती प्रॉब्लम है वो ये है कि what is, what is the law, what is the difference between soft porn and hard porn, what is difference between vulgarity, erotic content versus obscenity versus profanity versus porn.
क्या sexual intercourse is the major differentiator या कुछ और? Because uh, आप अगर देखें हमारी कंट्री में बहुत सारी वेबसाइट्स ब्लॉक हुई, करीबन 800-900 वेबसाइट जो पॉर्न वेबसाइट थी जिसमें हार्डकोर पॉर्न होता था। पर ये जो सॉफ्ट पॉर्न होता है जो ऑल्ट बालाजी बेच रहे हैं, they take you to that level जहां सेम प्रॉब्लम होगी। क्योंकि वेबसाइट्स क्यों बैन किए थे? Because कई ऐसे रेप्स हो रहे थे जहां दिख रहा था कि पहले पॉर्न देखी गई है, तो उन्होंने कहा कि भाई इससे मानसिकता खराब हो रही है। तो if that is the case, क्या ये सॉफ्ट पॉर्न है जो ऑल्ट बालाजी, उल्लू और इन सारे प्लेटफॉर्म्स पे चल रहा है, क्या वो इंसान की मानसिकता या बच्चों की मानसिकता को खराब नहीं करता? और सबसे ग-, बड़ी प्रॉब्लम गाइस ये जिस पे कोई बात नहीं कर रहा वो ये है, जो लड़कियां हैं उनको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, जो, जो बच्चे हैं उनको एक्सप्लॉइट करा जा रहा है, चाइल्ड pornography दिखाई जा रही है। और ये बस OTT platforms पे या किसी ऐप पे, Social Media ऐप पे नहीं है, ये Facebook पे भी है, Instagram पे भी है, यूट्यूब पे है, ये हर जगह हो रहा है। क्या कर रहे हैं हम उसके लिए? Problem is the ease of access. With digital data, with digital age, smartphone सब बच्चों के पास है और वो एक्सेस कर सकते हैं। हमारे जो मिनिस्टर हैं प्रकाश साहब, वो ये बोल देते हैं कि भाई ये OTTs, अ, करेंगी, इनके पास सेंसर नहीं है तो क्या हुआ, ये खुद सेल्फ सर्टिफाई करेंगे और इनको पेरेंटल लॉक प्रोवाइड करना चाहिए और, अ, बच्चों के पेरेंट्स हैं उनको ये इंश्योर करना चाहिए कि बच्चे ये सब ना देखें। बट क्या इतना ईजी है?
On OTT platforms, they will have to have a self-regulation. There has to be a mechanism of parental lock and ensuring compliance that children don't see that.
कई OTT platforms है जो ये पेरेंटल लॉक्स इंप्लीमेंट किए हैं जिन्होंने कईयों ने नहीं किए, तो उसके लिए क्या हो रहा है? उसके लिए उनको कोई सजा है, कोई पेनल्टी है या नहीं है? सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है, इतना एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। और जो जितने भी फेमिनिस्ट हैं, जितने भी बॉलीवुड के लोग हैं जो ऐसे सब्जेक्ट्स में मूवी भी बनाते हैं और, अ, बहुत बढ़ चढ़ के ऐसे कई फेमिनिस्ट हैं जो बोलती हैं it's her choice, पर ये जो मुद्दा है इस पर कोई नहीं बोल रहा। और मेरी खुद की एक दोस्त है जिनको एक रियलिटी शो के बाद किसी ने अप्रोच किया, उनसे जबरदस्ती ये सीन्स करवाए, because contract was quite open, उसमें कुछ डिफाइन नहीं था कि बोल्ड सीन्स होंगे, बोल्ड सीन्स के नाम पे then they ask you to do sexual explicit acts, जो कि आप हार्डकोर पॉर्न नहीं होता पर सॉफ्ट पॉर्न होता है, पर उसमें भी प्रेशराइज किया जाता है लड़कियों को और फिर आपको डराया जाता है, धमकाया जाता है, आपके घर पे गुंडे भेज दिए जाते हैं और आपको फाइनेंशियल पेनल्टी के लिए बोला जाता है। तो obviously these girls have to do it. तो what about those girls? और लास्ट में मुझे ये भी लगता है ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, जितने भी सारे विक्टिम्स हैं they have to come forward. और वो कैसे आएंगे आगे? जब हम इस चीज पे आवाज उठाएंगे, जब हम इन क्वेश्चंस को बार-बार पूछेंगे, जब हम इन प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो गाइस अगर आपको लगता है इस वीडियो को फैलाइए, इन क्वेश्चंस को आप भी पूछिए। ये सारे क्वेश्चंस आप देख रहे हैं सामने, with all the hashtags, you can use them in the tweets, you can use them across different communities. ये questions पूछने बहुत जरूरी हैं and only then we can become the change leaders by asking the right question. एक कुंद्रा को सजा मिलेगी नहीं मिलेगी, बट यहाँ हजारों कुंद्रा घूम रहे हैं और हजारों लोगों की, हजारों लड़कियों की, हजारों बच्चों की लाइफ खराब हो रही है, उसका क्या? ये जो सॉफ्ट पॉर्न कंटेंट बनता है उससे जो बच्चे जो है 18 साल से छोटे, जिनकी मानसिकता नहीं होती कि राइट है रॉन्ग है उसको समझने की, उसको डिसाइड करने की अब मुझे क्या करना है, वो जो नेगेटिवली इन्फ्लुएंस हो रहे हैं, नेगेटिवली इंपैक्ट हो रहे हैं, क्या बस ये पेरेंट्स पे छोड़ दिया जाए या कुछ गवर्नमेंट को भी करना चाहिए? ये सारे सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है पूछना। तो गाइस इन सवालों के साथ मैं आपको छोड़ना चाहता हूँ। सॉल्यूशंस बहुत हैं, सॉल्यूशंस के बारे में हम डिस्कस कर सकते हैं आगे। मैं ये स्टोरी जरूर चेज करूंगा because मैं ऐसे तो नहीं छोड़ने वाला।
बहुत सारे इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं, but the purpose of this video is to ask the right questions और इस मामले को थोड़ा और डिकोड करना जिससे इस मामले की जो जड़ का इशू है ना वो सामने आए। बस ये नहीं कि raj kundra का क्या हुआ, raj kundra ने सेब खाया, shilpa shetty ने आम खाया, shilpa shetty ने अब ये पोस्ट कर दिया, raj kundra ने ये ट्वीट किया था, अब इस लड़की ने नहीं, मेजर मुद्दे ये हैं। ये सात प्रॉब्लम्स को लेकर हमें आगे जाना चाहिए। The purpose of this video is also to ask all the girls, all the victims to come forward and raise a voice. और मैं ये बोलूंगा जितनी भी लड़कियां हैं जिनको भी एक्सप्लॉइट किया जाता है, please don't जज them as prostitutes और स्लट्स। तो asking the right question is important and getting the right regulation is important. This is what I have to say guys. मैं इतना ही कहूंगा इस वीडियो में। आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपकी क्या प्रतिक्रिया, आप क्या समझते हैं प्रॉब्लम कहां है? Do share this video if you think this subject is important. जरूर इस वीडियो को फैलाएं अगर आपको लगता है ये टॉपिक, ये सब्जेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है डिस्कस करने के लिए। गाइस, मैं इसी वीडियो में फिर से मिलूंगा। आप देख रहे हैं peepoye, जहां आप कुछ नहीं छुपेगा। मैं हूं आकाश। शब्बा खैर, खुदा हाफिज, सत श्री अकाल, राम राम, cheers and good bye.